मेरा नाम शशि सिंह है और मैं डॉक्टर राम मनोहर लोहिया इंस्टीट्यूट लखनऊ में कार्यरत हूँ और मैं इस समय ड्यूटी पर हूँ। ये हमारा वार्ड है। अभी अभी मेरी एक स्टाफ नर्स हैं, उन्होंने फ़ोन किया और बताया कि हमारे यहाँ भी वही स्थिति है कि नर्सेज के लिए आ, कोई सुविधा नहीं है। इवन एन नाइन्टी फाइव मास्क तक नहीं है, प्लेन मास्क एक मिलता है और ग्लव्स है, उसी से हम पेशेंट को हैंडल कर रहे हैं। मेरा सबसे ये कहना है कि ये समस्या पूरे उत्तर प्रदेश में है, सामान नहीं है नर्सेज के पास, और उनसे कहा जाता है कि ऐसे मरीज जो स्वाइन फ्लू और कोरोना के पेशेंट हैं सस्पेक्टेड, उनको हैंडल कीजिए। पत्रकार बंधुओं से और जनता से, देश की जनता से मेरा सवाल है कि हमें बेसिक चीज़ें प्रोवाइड क्यों नहीं की जा रही हैं और मना किया जा रहा है कि बोलिए मत। ये क्या तरीका है आपका? आप हमसे कोरोना पेशेंट सस्पेक्टेड हैंडल कराएंगे और हमें ग्लव्स सिर्फ देंगे और एक प्लेन मास्क देंगे। हम क्यों छुएं? हम क्यों छुएं भाई? रिस्क है, सब जान रहे हैं रिस्क है, हम क्यों छुएं? क्या ये देश इतना गरीब हो गया है कि हमें पीपीई किट नहीं मिल सकती? सबसे पहले ज़रूरी चीज़ें होनी चाहिए, तो हमें क्यों नहीं मिल सकती बताइए? हमें प्रोटेक्शन की किट नहीं मिलेगी क्योंकि मैं कर्मचारी नेता हूँ, मेरा दायित्व तो बनता है। मैं राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद की प्रदेश महामंत्री हूँ और मैं उत्तर प्रदेश नर्सेज एसोसिएशन की भी प्रदेश महामंत्री हूँ। मेरा हर कर्मचारी के लिए दायित्व बनता है कि मैं उसकी सुरक्षा के बारे में सोचूं, और हमसे पहले तो सरकार को सोचना चाहिए, वो सरकारी कर्मचारी है। सबसे पहले तो इन्होंने ये देखिए कि नौकरियों को क्या टके टके पर कर दिया है कि दस हजार, सात हजार, पंद्रह हजार नर्सेज से काम करा रहे हैं मैडम। क्या बताऊं, पेंशन दे नहीं रहे हैं, नौकरी सिक्योर नहीं है, ठेके पर नौकरियां हैं, और उसके बाद आप सामान भी नहीं देंगे और अधीक्षक धमकी दे रहे हैं कि तुम्हें निकाल दूंगा, नहीं तो तुम ऐसे ही काम करो। वो बजट कहाँ जा रहा है? मैं जानना चाहती हूं कि ये पत्रकार बंधु वास्तव में अपना कार्य करें। हर अस्पताल से पूछा जाए कि कितना बजट मिला और क्या-क्या सामान वास्तव में खरीदा गया कि नहीं खरीदा गया, क्योंकि नर्सेज को तो नहीं मिला तो किसको मिला? मैं इसलिए इस तरह बात कर रही हूं क्योंकि आज हमारी जान जोखिम में है, तो ऐसी भी क्या बाध्यता।
ऐसी भी क्या एथिक्स? जब आपकी सिंसियरिटी हमारे लिए कुछ नहीं है, आपके अंदर इतना भी संवेदनशील स्वभाव नहीं है कि आप हमें प्रोटेक्शन किट तो दे सकें, तो हम अपनी नर्सेज को और कर्मचारी को कैसे कह सकते हैं कि तुम जाओ और मौत के मुंह में समा जाओ। मेरा नैतिक दायित्व ये गवारा नहीं करता कि मैं कहूं कि जाओ काम करो। तो कृपया माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी, हमें पता है कि आप क्वारंटाइन उसमें हैं, क्योंकि वो जो कांड हुआ था, बॉम्बे से आई थी, यहाँ पर बेबी डॉल में सोने दी, उन्होंने बहुत बहुतों को चलता कर दिया कि जाओ कोरोना के शरण में जाओ, तो उसका भी हम लोग खामियाजा भुगते हैं, तो भुगतेंगे, करते हैं नौकरी, आप हमें प्रोटेक्शन किट तो दीजिए। उसके बिना मैं इसलिए कह रही हूँ कि 24 घंटे तक हम लोगों को संसाधन नहीं मिलेंगे तो हम लोग काम नहीं कर पाएंगे, ना हमारे कर्मचारी कर पाएंगे और ना हम कर पाएंगे। क्योंकि आप देखिए ना टीवी में, टीवी में जो घंटे संग घड़ियाल बज रहे हैं, और अभी अभी ये भी फोन हमारे पास आया कि दीदी हमारा तो कहीं नामो निशान ही नहीं है कि कोई नर्सेज ने भी कुछ किया या कर्मचारियों ने भी कुछ किया। हाँ, भारत के डॉक्टर देखिए ये कर रहे हैं, भारत के डॉक्टर वो कर रहे हैं, कर रहे हैं। लेकिन आप प्रैक्टिकली देखिए ना कि वर्तमान समय में कितने डॉक्टर अस्पताल में बैठे हुए हैं, देखिए आप, और कितनी नर्सेज बैठी हुई हैं। अभी मैं ये वीडियो अगर पूरे अस्पताल में चलाऊं, आपको एक डॉक्टर सिंगल दिखाई नहीं पड़ेंगे, इमरजेंसी में सिर्फ बैठे होंगे और हर वार्ड में कोई ना कोई नर्स होगी। तो उसे मिलना चाहिए संसाधन। डॉक्टर्स के पास हैं, ये किट है उनके पास, फार्मासिस्ट के पास भी है, लैब टेक्नीशियन के पास भी है, तो हमारे लिए क्यों नहीं? हम तो डायरेक्ट पेशेंट के कांटेक्ट में हैं। हमें कम से कम पर्सनल प्रोटेक्शन के लिए इक्विपमेंट्स और किट दी जाए, सैनिटाइजर दिया जाए, सफाई के सामान दिए जाएं, तब तो हम काम कर पाएंगे। मैं एक कर्मचारी नेता और नर्सर नेता होने के कारण आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि देखिए आप लोग हमारा साथ दीजिए कि हमें संसाधन दीजिए। और मैंने ही सबके साथ मैंने भी आवाज़ उठाई थी जब चाइना में मसला हुआ था कि सर आप इसे कंट्री में आने ही ना दें, और अगर मजबूरी है कि हमारे देश के लोगों को लाना, आप लाइए, तो सबसे पहले वहां के दूतावास में उनको रखिए, उसके बाद जैसे कुंभ मेले में आप देखते हैं करोड़ों रुपए की, करोड़ों करोड़ों लोग का मैनेजमेंट रहता है, वहां पे अस्पताल रहते हैं, सब चीज रहती है। कुंभ मेले का मैनेजमेंट जैसे करते हैं वैसे हर एयरपोर्ट पर एक फिफ्टी बेड का हॉस्पिटल खोल देते, वहां पर जितने लोग आते हैं उनको पंद्रह पंद्रह दिन के लिए क्वारंटाइन कर देते आप। उसके बाद जब निगेटिव होता तो वहां से निकालते। तो पूरे देश में आज जो इंसान जूझ रहा है इस समस्या से, आप बताइए भाइयों बहनों कि उस डर का क्या जो सबके मन में समा गया है, उसका कोई खामियाजा दे सकता है जो सब डरे हुए हैं? आपको क्या हक है किसी को डराने का? हैरान मेरी जान ना चली जाए। सारे देश के नागरिक छटपटा रहे हैं कि अब कैसे बचें, क्योंकि चीजें हवा में हैं और वो, वो तुरंत पता भी नहीं लगेंगी। ये डर, ये डर हमने तो नहीं दिया, हमने नहीं दिया। जिसने दिया है वो भुगतेगा भी नहीं, वो छुप जाएगा। जो उनको रोक सकते थे जितने भी लोग थे वो नहीं भुगतेंगे। हम डॉक्टर नर्सेज भुगतेंगे, हमारे कर्मचारी भुगतेंगे, हमारा पैरामेडिकल स्टाफ भुगतेगा और जो पीड़ित है वो भुगतेगा। आप थोड़ा सा चेत जाते, अपने एयरपोर्ट को सील कर देते, आज ये हाल ना होता। ये गलत हो रहा है और ट्रीटमेंट करने वालों का ये हाल आप कर देंगे, हम भी बीमार पड़ गए तो आपका इलाज कौन करेगा? तो प्लीज़ मैं तो कह ही रही हूँ, आप भी कहिए सिस्टम से कि वो हॉस्पिटल में सामान बहुत ज़्यादा मात्रा में दे। ये बाढ़ वाला कार्यक्रम अब नहीं चलेगा, आप सुन लीजिए। मुझे सब पता है कि बाढ़ में सामान कितना इस्तेमाल होता है, कितना खा लिया जाता है। ये नहीं चलेगा। आप हमें दीजिए सामान, चाहे जहां से दीजिए, वरना हम काम नहीं करेंगे। हमारे भी फैमिली और बच्चे हैं, कसम हमने ली है, हम उनको क्यों मारें? हम प्रभावित होंगे तो उन तक भी ये चीज़ें पहुंचेंगी। हमें कोई हक नहीं है कि हम जनसेवा करने के लिए अपने परिवार को मौत के मुंह में डाल दें। ओपन हैंड से काम नहीं करेंगे। ओपन हैंड मीन्स कि बिना पीपीई किट के काम नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। कोर्ट बंद, सचिवालय बंद, ऑफिसेज बंद, डिपार्टमेंट के डिपार्टमेंट बंद, सिर्फ अस्पताल खुला है। सबको पता है कि बीमारी लग जाएगी, एयर में है। सिर्फ अस्पताल खुला है तो जो काम कर रहा है ये जान के काम कर रहा है कि मौत के मुंह में जाना हुआ, उसको आप किट भी नहीं दोगे। ये कितनी डिस्गस्टिंग है, ये अमानवीय है।
ये अमानवीय है। और फिर आप कहोगे कि नहीं, किसी से मत कहो, ये गलत है। हमारी नर्सेस को, हमारे कर्मचारी को, सबको दीजिए। कर्मचारी गरीब है, जीने का हक गरीब और अमीर सबका बराबर है। किट सबके लिए मिलनी चाहिए, सबके लिए मिलनी चाहिए। और ये सीएससी पीएससी में तो एकदम मिजरेबल कंडीशन की ग्लव्स तक नहीं है, और नर्सेस से कहते हैं अटेंड करो, दूर खड़े रहते हैं, जाओ सुई लगाओ, काम करो, करेंगी, सामान तो दो, बिना सामान के क्यों छुएंगी? प्लीज प्लीज मानवता मत खोइए, हम आपके साथ हैं। हम चाहते हैं कि ये जो लंबे समय तक प्रक्रिया चलेगी, हम इसको संभालने में सक्षम हों। वो सक्षम कैसे हों, हमें सामान तो देंगे, आप संसाधन उपलब्ध कराइए। और मेरा आपसे यही निवेदन है, हमारी नर्सेज बहुत कैपेबल हैं, बहुत डिवेटेड डिवोटेड हैं, बहुत ज़्यादा क्षमता रखती हैं काम करने की। दस दस घंटे, बारह बारह घंटे वो खड़ी रहकर काम करने वाली नर्सेज हैं। तो कृपया आप उनको संसाधन तो उपलब्ध कराइए। हम इनकार नहीं कर रहे हैं, लेकिन सबसे पहले हम अपनी सुरक्षा करेंगे, इसके बाद ही तो काम करेंगे। इसकी हमने ओथ ली है। सेल्फ प्रोटेक्शन पहले करेंगे, फिर मरीज को बचाएंगे। सिंपल सा मामला है। धन्यवाद। सभी देशवासियों को नमस्कार करती हूँ और सबके खुशहाली के लिए, प्रॉस्पेरिटी के लिए और इस समस्या से निपटने के लिए उसमें उनको शक्ति मिले, इसकी प्रार्थना करती हूँ। और सब कुछ अच्छा होगा, लेकिन कृपया हमें नाम मत दो, हमें फिर देखिए मैं कह रही हूँ, नाम मत दो, लेकिन कम से कम सामान तो दे दो। अगर आपको लगता है, पत्रकार बंधुओं से मैं खास तौर से कह रही हूँ जिन्होंने टीवी में चैनल में खबरें चलाई हैं, पत्रकार बंधु महोदय, आपको लगता है कि नर्सेज का कोई वैल्यू नहीं है इस इस चीज़ों को मैनेजमेंट करने में, हमें बाहर कर दो फ्रेम से। हमें भी हाई कोर्ट की तरह, सचिवालय की तरह, ऑफिसर्स की तरह हमारे पास छुट्टियां हैं, हमें हमारी प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रही हूँ, सारी नर्सेज को छुट्टी दे दो। और जितने भी लोग हैं जिनको आप समझ रहे हैं कि इनका योगदान है, उनसे करा लो काम। शंख नहीं घंटे घड़ियाल बजवाओ, मैं भी बजाऊंगी घंटा घड़ियाल घर में बैठकर, आपसे ज्यादा तेज बजा लूंगी। हमें छुट्टी दे दो, हमारी सारी नर्सेस को मत दो सामान, सिर्फ उन्हें उनकी छुट्टी दे दो। छुट्टी मांग रही हूं, ये सब तो बिना छुट्टी के बैठे हुए हैं। जितने ऑफिस बंद है ये लीव विथ पे है। हमें हमारी छुट्टी दे दो, हमारे पास अर्न लीव है, बहुत सारी छुट्टियां हैं, हमें छुट्टियां दे दीजिए। हम नर्सेस इक्विपमेंट्स मत दीजिए, आप पीपीई किट मत दीजिए, हमें छुट्टी दे दीजिए, क्योंकि हमारा तो उसमें नाम भी नहीं है कि योगदान है। योगदान तो डॉक्टर्स का है, योगदान अदरवाइज दूसरे लोगों का है, हमारा तो उसमें किसी पत्रकार ने नाम भी नहीं लिया है। तो हमें नाम मत दीजिए, मत लीजिए हमारा नाम, छुट्टी दे दो। तो जो हर काउंटर पे नर्स बैठी है ना, कम से कम अपने घर में जाके बैठे तो सभी कर्मचारी की तरह हम भी बैठ जाएंगे। फिर जो काम कर रहे हैं, जो समझे जा रहे हैं कि हाँ बहुत काबिल हैं, वो संभाल लें अपनी सारी व्यवस्था। न किट दोगे।